कि वह बहुत अच्छा नियम लाकू किया तया इसमय से जागप हो रहा है। हम दो हमारे का तुरीकत क्या होगा। समझाओं... सब्सक्राइब एक दम आपका काना सब्सक्राइब है जो इसको जानते हुए भी पड़े लिके होने के बादी उनका सुनने में ऐसा आता है मुस्लिम की बात करें जी मुस्लिम समधाय या कुछ पिछले वर्ग समधाय भी है जिनकी माइन मैक अप दो नाम लिए अभी आपने एक समधाय आप दूसरा एक मुस्लिम तो होई गया जिनके कौम के लोग कहते हैं कि अपने एतने जादे बच्चे पैदा करिए फिर कोई दि अपने खर्चा भी देगा उनको तो आप आप अबादी अपनी बढ़ाएं ताकि हम लोग की मजबूती जो रहे सहर में वर्चल ज्यादा अबढ़ सके दूसरा और आपने इतने इतना पैदा करो ताकि तुम आगे चल को उसको अज्यूकरी मिल सके यह इंडिया की पपुल यह इसी वाजाते मेरे पापा खुद बोले कि बेटा इतना करो कि तुम उसको पढ़ा सको खिला सको उसका घर बाद सब चाहिए यह मुसलिम खासकर मुसलिम पर ठोपा या तहना यह बहुत गलत वात है यह हमारे घर गपाक यह योगी जी के देख लिजे कितने भाई बैना मोदी जी के देख लिजे कितने भाई बैना और जो महराष्टे में जो हैं जो बोल ले थे कि मुसलिमों उनके देख लिजे कितने भाई बैना यह किसी को पर कोई चीज ठोपा नहीं जाता है मोदी जी न बहुत अच्छा किया होगा जिसके नजर में उसको हम लोग खुठ जाते हैं आज लोने हूं अरो उसमें उसमें मिलता है 35 बोलते हैं इतना ले जाओ ने तो यह बीस कि देंगे तो ये क्या है यह जैसे इंकी सोच अच्छी इनके परिवाय की सोच अच्छी है जो पढ़े लिखे हैं जो चीज समझ रहे हैं चीजों को देख रहे हैं जहां आप ऐसे इनके जैसे की कालोनीक होती है कालोनी और गुसिए उसमें 15 मकान में वीजिट करेंगे तो आपको किसी एक मकान में दिखेगा तो वहां जो उनसे आप कुश्चन करेंगे तो यह कहेंगे क्योंकि टीवी पर विस चीज पर आ चुका है डाइटली आप यह मात मानोगे कहिने कि इसके पीछे एजूकेशन मुद्दा है और बाकी पीछे क्या मुद्दा और तो नहीं कर सकते हमारे असाब से जो लगता है एजूकेशन और सोच यह दोने माइने रखता है कि आप किस कारें पर आगे बढ़ रहे हैं और क्या आप कर रहें अब यह इस पर क्या जवाब देंगे क तुम ज्यादा से ज्यादा बच्चा पैदा करो और बच्चा पैदा करके घुड़ें का फिट देगा साच्छी माराज हुए और यह कई सारे हिंदू जो साधुसन टाइप की लोग है जो भरती इंता पार्टी के चेहरे भी हैं कहीं ने कहीं वह लोग भी यसे बयान देते खाय खाय अभी तक यह से मुझे जंकरी नहीं है अगर यह बोलता है कि दो से ज्यादा अगर आप बच्चे पैदा करें तो अच्छा है तो खराब है चाहे वह हिंदू में हो चाहे मुसलमान हो जाहे हैं इसलिए कि अगर मुसलिम में कोई बोले तो सारा मुसलिम गदार हो गया अगर कोई एक मुसलिम अगर हतियार उठा ले तो मैं उसको मैं मेरे आद सक हैं छो हूलमाना कोछन है मुला बोलते हैं वो खुद यह तक्रीर करते हैं कि वह हम में से नहीं तो फिर उसे क्या लेंगे अब यह एक बात और अभी जो हुआ बीस लाग मुसल्मानों को कतले आम नरसंग हान करने की बात कर रहे हैं अभी यह क्या नाम है अभी हुआ था यह फुला मंच हुआ था तो उसमें दो बोलने हैं कि भी हजार मुसल्मान को कतले करना है यह हमने तार्गेट उठाय इसके उपर कोई ना मोदी जी ना आवाज यह क्या मतलब इसका यह दूसरा प्रेशन है यह कोई अगर एक मुस्लिम कुछ गड़बड करता है उसे लेकर अगर कोई एक मुस्लिम की बात नहीं है जो देखा जाता है या जो आप जैसे आप जैसे आप हमारी आज इंटर्विव ले रहे हैं आप जो जान रहे हैं इसी तर इस अपास में है जो दीखता है जहां पर किसी कौण में क्या यह निगla आप नहीं है तो उसमें भी है कुछ है हमारे में भी कुछ हैं बट जो हालाइट हुआ है जो दिखा है हम सी उसकी बात कर रहे है अचा नहीं वह तो गलत है बिलकुल गलत है पांच उंगली बराबर है और वह थाद कार तो आप ने किया क्या कर रहे हैं आप नहीं है रहे हैं उन्होंने दिया लेकिन क्या न्यूज पर क्या वर्ड यूज करना चाहिए कि हमारे में यह अल्ला का देन है यह चीज़ होना चाहिए कि वह भी गलत है जो न्यूज चैनल पर मौलाना आते हैं मैं उन्हें बिल्कुल नहीं मनता क्योंकि वह जो बात बोलना चाहिए श्टेट पर वह नहीं बोल पाते हैं उन्हें जो लिख के दिया जाता है बस वही बात वहां पर दहरा देते हैं कोई भी एक मौलाना ऐसा बता दीजिए जो हमारे पास से गया हो न्यूज चैनल में आप जो और न्यूज चैनल पर बोलते हैं उनकी बात कर रहा हूं और महलाना ऐसे बहल भी हैं जो हमारे गाऊ में मेरे महले में हैं जो मेरे मौहले में हैं वह लोग पोलते हैं इतना adaptive कि मतलब अच्छे दर पढा सको लिखा सको उनको मतलब भी बढ़ा करकर घर का भी परसान लुक्त अंदर की इच्छा होती है जो उनका भड़ास होता हुँ निकालते हैं को उनको पेड नहीं करता है उनकी आपको पेड करके यहां भेजा गया है नहीं आपको बस आई प्रशार करने लिए आप ने तो हमसे जो जो प्रश्चन पूचे हम आपको वो रिप्लाइब कर इसमें जितने आते हैं आज आज अब आपके सामने वह अच्छे हम उनको कहें गलत है नहीं कहें रहें ना जिन में मुशलम इमान होता है उन्हें मुसलमान कहते हैं आज अबीर अब्दुल्हमीद अबुलकलाम आजाद ऐसे मुशलमान इनका नाम लेने से सर्सरीबर से जुख जाता है कि हर को एक सब लोगव की बात कर था कोई हमारे यह खुले मचे से प्रग्राम होता है जिनको भी लगे मुसलमानों ओं में यह बहला ने है कि ऐसे करो ऐसे को आप आकर रात में प्रोग्राम होता है काम से फारी को के आगर बैढ़ जाइए और फिर देखिए कि अलमा लोग क्या बोलते हैं एक बात भी गलत हो कि वहीं पर पुलिस बुला कि आप उनको अरश कराई है आम हमें समीधान इजाज़त देता जो अगर ग सबका साथ सबका विकास यह तो नारा बन गया है लेकिन जो समीधान कहता है कि हम ना जाती का आधार पर ना धर्म के आधार पर भेदवा हो गा तो लग रहा है कि वह सारी चीज़ा हो रहे हैं अभी देश के एक दम हो रही है बहुत हद तक हमारे सहर में पहले क्राइम इतन की बात करें तो यहां पर हिद्दु मुस्मान जिस साब से मिल कर रहते हैं साइदी की सहर में इतना मिल करके रहते हो बनारस ऐसा जगह है चेतर है कि यहां पर आप देखेंगा बाव विस्टनाद भी है बगल में मजार भी है तो अजान भी होता है बगल में महादेव का नारा भी लगता है तो दोनों भी पास ऐसा नहीं है इतने साल से है कोई भवान के तरब से कोई दिक्कत नहीं है कभी और आज की रेट में और अच्छा हो गया है तो बिज्ञस की तरब भी अगर देखेंगे वहां पर रोजगा बाहर से कापी यात्री की तंक्यातनी बढ़ गई है कि एक दो दो बहें तक वहां यात्री आज की रेट में विसनाज जी टेंपल के पास भी लगी हुई है और वहां पे लोग खा पी रहे हैं जो भी खाने पीने का है जो भी है मतलब रोजगार का साधन वो सब कुछ वहां बढ़िया कि उसके वगल में जैश्ट मस्जीद है उसमें ना एक पोताई हुई ना रंगाई हुई यह क्या है इसके लिए अभी तो हम नहीं का सकते बट वहां पे क्या है कि जब विसनाजी बन रहते हैं जैसे वहां पे राम मंदिर भी बना है तो उसके लिए आदर जो हम हमारे मुस्दिम समाज कौम के लोग है उनको भी पुरा ऐसे कोट ने खुदी अनुमति दी है कि इतने बड़े छेतर में आपको बनाने की अनुमति दी जाएगी तो असा नहीं समीदान हमारा दोनों तरब ध्यान देता है राम मंदिर बन गया तो भी असा नहीं कि हम नहीं भी खतम करवा दिया अलग से बल्कि उसके और जगह दिया गया है पूरी मीडिया सबूत है इसके लिए जनता सबूत है और बन भी रहा है तो यहां पर भी जो बन रहा है वो भी बनेगा अब उसके बारे में डेटेल हम नहीं जान सकते हो तो या तो हमारे नेता परेश्या ह्नेता होतें तो क्या वे अट वृ काम करवआतें एकदम करवातें करेंवातें क्या कोई दुस्मनी था पुरिफ़ ने जो किया अधिनके पुरुवज नगाल ऑसंमान आज की डिएट में त्टे हो कह सो साल पहली की बात है। 500 ty टब इसक्थ कइस चलती आ है तोभी कोई तरक्की हो पाएगी नहीं कभी कोई विकास हो पाएगा अब जो लाश्ट में कमेंट चाहरा हूँ अब कहने की चर्चा एक थोड़ी सी आ गई है वह यह ने कहा कि हम लोग मिलके रहना चाहते हैं जिस पर श्टैट की थी वो था यूपी लेक्शन यूपी लेक सब्सक्राइब यूपी ने चलाया यह परदेश को मेरे हिसाब से नाइटी नाइटी परसंट समझ लीजिए फेल है तो आपको लागे जो कुछ आ रहा है तो बस वो केनर से आ रहा है योगी जी ने आज दिन तर कुछ नहीं किया अभी मैं कुछ दिन पहले हपता बर हुआ संडे को गया था घाट पर दो गाया उधर तो भाय क्या रही थी गंगे में बताइए गाय थी मेरे पाट जी जी गौसाला पर भी फेल हो गया और जो गंगा की सफाई थी उस पर तो पूरा तरीके अभी अभी पंडिक कर रहे थे मैं मुसलीम हूं मैं हिंदू की बात कर रह सफाई नहीं कर पाए मोदी जी बताइए हिंदू हो एक हिंदू हो गंदा बेपना गंदा आप तो कुछ नहीं आती बहुत बढ़िया हो गया साइस बैठे नहीं होंगे या तो देखे नहीं अभी रात्रीक वाले दिल सुबह मैं खुद गंगा जी औल्लया भाट पर मैं न किया हूं अपने पूरी फैंबली के साथ हमें तो नहीं लगता अब अपनी सोच है अराम से बनेगा अपको क्या लग रहा है यूपी लेक्शन में सरकार बनेगी किसकी योगी सरकार की या चेंज होगा मैं ही पता तो आपने देखा कहीने कहीन हमने सारे लोगों से बात की और यूपी लेक्शन के लाबा और भी मुद्द है जो कहीने कहीन भहिया को भी कई सारी चीज़ें आज थोड़ी सी पता चली होंगी नहीं पता तो है बट क्या है डीपली नहीं पता है से मैं उस पर बारे बात नहीं कर सकता पुरी तरह से ठीक है किस चीज के बारे में बत पसाने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है